आप पासकते हैं कि आपका ध्यान आपके करिया और पेशेवर जीवन पर अधिक है। रिशब मासिक कुंडली के अनुसार यह आपके लिए विकास और नए अवसरों का समय हो सकता है। इसलिए नए अनुभवों और चुनोतियों के लिए खुले रहें जो आपके रास्ते में आते हैं। जब शुक्र दो माई को मिथुन राशी चक्र में पारगमन करेगा तो प्यार और रिश्टों के संदर्व में यह महीना कुछ रोमांचक नई संभावनाएं ला सकता है। नई कनेक्शन तलाशने और मौझूदा रिश्टों को गहरा करने के लिए आप खुद को अधिक खुलापा सकते हैं। इसलिए यह नई और रोमांचक अनुभवों को जन्म दे सकता है, रोमेंटिक और सामाजिक रूप से। मई कुंडली 2023 के अनुसार, आपके व्यवसाय और पेशेवर जीवन में, यह आपके लक्षों पर ध्यान केंद्रित करने और उन्हें प्राप्त करने की दिशा में प्रगती करने का एक शानदार समय है। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि मंगल 10 मई को कैंसर में पार करेगा। इस प्रकार, आप पासकते हैं कि आपकी कड़ी मेहनत नए अफसरों और अपने सहयोगियों और वरिष्टों से मान्यता के रूप में भुगतान करती है। कल्यांग के बारे में, व्रिषब को अपने शारीरिक और मानसिक स्वास्थे का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि न्यू मून 19 मई को व्रिषब चिन्ह में होगा। इसका मतलब नियमित व्यायाम और स्वस्थ आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करना और आराम करने औ उनके साथ एक नई व्यापार साजेदारी शुरू कर सकता है।